नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है। मैं ज्योतिषाचार्य एकदेव। 6 November 2023 Aaj Ka Dainik Rashifal कार्यक्रम में लेकर आप सभी के लिए हाजिर हूं। और रोज की तरह आपको मेष राशि से लेके मीन राशि तक के क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसे करना है, क्यों करना है, पूरी दिन की जानकारी रोज के तरह आज भी मैं बता रहा हूं। और आप वीडियो को स्किप करके ना देखें, चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों को भी शेयर कीजिए। तो 6 November 2023 दिन सोमवार, आज का दैनिक राशिफल में आज वृषभ राशि, सिंह राशि और धनु राशि के जातकों को आज आ, दिन खुशनुमा रहेगा। आज के आर्थिक स्थिति, इनकम आपका आज बढ़ने वाला है। तो मेष राशि के राशि के जातकों का आज का भाग्य सितारे क्या कहते हैं? तो मेष राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। आप अपनी आय को बढ़ाने के लिए जो भी प्रयास करेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी, लेकिन आपके किसी मित्र से आज आपका किसी बात को लेकर लड़ाई झगड़ा हो सकता है। आप बिजनेस की किसी खास डील को फाइनल करेंगे, उसमें आप अपने विरोधियों से नहीं पूछेंगे। कार्य क्षेत्र में किसी गलती के लिए आपको दंडित दंड मिल सकता है। आप भविष्य को लेकर कुल प्लानिंग कर सकते हैं। वृषभ राशि के जातकों का आज का भाग्य सितारे क्या कहते हैं? वृषभ राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए कुछ खास रहने वाला है। कार्य क्षेत्र में आज आपको अपनों की गलतियों को अनदेखा ना करें, नहीं तो उन्हें बढ़ावा मिलेगा। यदि कोई पैतृक संपत्ति संबंधित मामला आपको लंबे समय से परेशान कर रहा था राय तो उसमें आप अनुभवी व्यक्ति की सलाह से आगे बढ़ें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। सबको साथ लेकर चलने की कोशिश में आप कामयाब रहेंगे।
<clears throat> रहेंगे। व्यवसाय आज आपकी सो, सोच अच्छी रहेगी। आपको किसी विरोधी की बातों में आने से बचना होगा। आपका कोई काम आपके लिए सिरदर्द बन सकता है, जिसे आप पूरा अवश्य करें। मिथुन राशि के जातकों का आज का भाग्य सितारे क्या कहते हैं? मिथुन राशि के जातकों का आज का आ, आ, आज का दिन आपके लिए मनोरंजन के कार्यक्रम में जुड़ने के लिए रहेगा। सामाजिक क्षेत्र में कार्यरत लोगों को आज सफलता मिलेगी और आपको एक के बाद एक सूचना सुनने को मिल सकता है। भाई बहनों से आपकी चल रही अनबन भी दूर होगी। आप कुछ नए लोगों से मेल जोल बढ़ाने में कामयाब रहेंगे। साझेदारी के काम में आप पूरी रुचि दिखाएंगे। आप अपने मित्रों के साथ किसी पार्टी को करने की प्लानिंग कर सकते हैं, जिसमें आप मौज मस्ती करते नजर आएंगे। छोटे बच्चे आपसे किसी चीज़ के, के फरमाइश कर सकते हैं। कर्क राशि के जातकों का आज का भाग सितारे क्या कहते हैं? कर्क राशि के जातकों का आज का दिन आपके अंदर परस्पर सहयोग की भावना बनी रहेगी और आप अपने कामों में विनम्रता से आगे बढ़े, नहीं तो समस्या होगी। मित्र के साथ आप कुछ यादगार पल व्यतीत करेंगे, लेकिन आप किसी बात को लेकर मन में लालच न लें, नहीं तो वो आपका कोई नुकसान करा सकता है। किसी कानूनी मामलों में आपको अपनी आंख को कान खुले रखकर आगे बढ़ना होगा। अविवाहित जातकों के लिए उत्तम विवाह का प्रस्ताव आप सकते हैं। संतान से आपको किसी किए हुए वादे को पूरा करना होगा, नहीं तो वह आपसे नाराज हो सकते हैं। सिंह राशि के जातकों का आज का भाग सितारे क्या कहते हैं? सिंह राशि के जातकों का आज के दिन आपके लिए एक से अधिक स्रोत से आय दिलाने वाला है। आपको किस जो है अनेक प्रकार से आपको धन लाभ के स्रोत आज जो है दिख रहा है। आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी और साख सम्मान में वृद्धि होगी। आपको किसी पुरानी गलती के लिए पूछ पछतावा होगा। कार्य क्षेत्र में आपको साथी के कोई बात बुरी लग सकती है, लेकिन फिर भी आज आप आप, <clears throat> आप उनसे कुछ नहीं कहेंगे। जो लोग प्रेम विवाह की तैयारी कर रहे हैं वह साथी को परिवार के सदस्यों से मिलाव मिलवा सकते हैं, लेकिन आप अपनी आय को बढ़ाने के जो भी प्रयास करेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी। आपका माताजी से किसी बात को लेकर वाद विवाद हो सकता है। कन्या राशि कन्या राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए दान धर्म के कार्यों में चढ़ बढ़कर आप हिस्सा लेने के लिए रहेंगे। राजनीतिक क्षेत्र में कार्यरत लोगों को अपने कामों पर फोकस बनाए रखना होगा। आपको किसी विरोधी की बातों में आने से बचना होगा। कामकाज को लेकर यदि आप परेशान चल रहे थे तो वो आपकी वह समस्या दूर होगी। घर में असमंजस्य बनाए बना रहेगा। आपको विभिन्न कार्यों में निवेश करना अच्छा रहेगा। आप लेन देन के मामले में सावधानी बरतें, नहीं तो समस्या हो सकती है। घर परिवार में चल रही समस्या से आपको छुटकारा मिल सकता है। तुला राशि के जातकों का आज का भाग सितारे क्या कहते हैं? तुला राशि के जातकों के का दिन आपके लिए अध्ययन और अध्यात्म के कार्य में अच्छा रहेगा। आप अपनों कामों में किसी प्रकार की संकोच ना करें, आगे बढ़ेंगे। कार्य क्षेत्र में आपको कोई बड़ी उपलब्धि मिल सकती है, लेकिन बिजनेस कर रहे लोगों ने आपको साझेदारी में किसी काम की शुरुआत करना उनको नुकसान देगा। आप अपने कामों पर पूरा ध्यान लगाएं, नहीं तो समस्या हो सकती है। आपको लंबे समय से रुका हुआ धन प्राप्त होने से आपकी प्रसन्नता का ठिकाना नहीं रहेगा, लेकिन आपकी किसी इच्छित इच्छा की प्रति इच्छा की पूर्ति नहीं होने के कारण मन में निराशा बनी रहेगी। वृश्चिक राशि के जातकों का आज का भाग्य सितारे क्या कहते हैं? वृश्चिक राशि के जातकों का आज का दिन आपकी पद प्रतिष्ठा में वृद्धि लेकर आने वाला है। आप परिवार के सदस्यों के साथ आनंद भरे पल व्यतीत करेंगे। आर्थिक विषयों को गति मिलेगी। आपके मन में यदि कुछ शंकाएं चल रही थी तो वह तो आप उन्हें दूर करने की पूरी कोशिश करेंगे। आपको किसी जरूरी मुद्दे में वरिष्ठ सदस्यों से बातचीत करने करके ही कोई निर्णय लेना बेहतर रहेगा। ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति से आपकी कहासुनी हो सकती है, इसीलिए ऐसे मामले में आप लेन देन की बात बिल्कुल ना करें, नहीं तो आपको गलत समझा जा सकता है। रोजगार के तलाश कर रहे लोगों को कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। धनु राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए भाग्य के दृष्टिकोण से अच्छा रहने वाला है। बिजनेस के किसी काम को लेकर आप आकस्मिकता यात्रा पर जा सकते हैं और आपकी दीर्घकालीन योजनाएं सफलता की सीढ़ी चढ़ेगी और अपने किसी करीबी से आपको अपने मन की बात कहने का मौका मिलेगा। किसी से आपका मानसिक बोझ भी थोड़ा कम होगा। यदि आपको किसी मदद करने का मौका मिले तो अवश्य करें और उससे भी पीछे ना हटे। आपको संतान से किसी किए हुए वादे को पूरा करना होगा। मकर राशि। मकर राशि का जातकों का आज का भाग्य सितारे क्या कहते हैं? मकर राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए स्वास्थ्य के लिहाज से कमजोर रहने वाला है। आपको अपने कामों में संवेदनशील रहेंगे और कार्य क्षेत्र में आप अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाएंगे, लेकिन आपके कुछ विरोधी उनमें रोड़ा अटका सकते हैं। मित्रों का आपको पूरा सहयोग मिलेगा। किसी आर्थिक मामलों में आपको आकस्मिकता यात्रा पर जाना पड़ सकता है। आप अपनी वाणी और व्यवहार में संतुलन बनाए रखें, नहीं तो आप किसी को कोई ऐसी बात बोल सकते हैं जिससे कोई लड़ाई झगड़े की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों का आज का भाग्य सितारे क्या कहते हैं? कुंभ राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छा रहने वाला है। आप किसी महत्वपूर्ण चर, चर, चर्चा में सम्मिलित हो सकते हैं। परस्पर सहयोग की भावना आपके मन में बनी रहेगी। व्यापार के कार्यों में आपको गति मिलेगी। आपके नेतृत्व क्षमता को बढ़ावा मिलेगा। आप कोई ऐसा काम ना करें जिससे कि परिवार के सदस्यों को समस्या होगी और आप अपनी सुख सुविधा की वस्तुओं के खरीदारी पर अच्छा खासा धन व्यय करेंगे, लेकिन आप अपने भविष्य के लिए कुछ धन संचय करने की पूरी कोशिश करेंगे। मीन राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए दिन आपके लिए परोपकार के कार्य में हिस्सा लेने के लिए रहेगा। आप किसी से धन उधार लेने से बचें, नहीं तो आपको उसे उतार पाने में समस्या होगी। कार्य क्षेत्र में आप अपनी मेहनत से एक अच्छा मुकाम हासिल कर सकते हैं और आपकी पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी। आप जल्दबाजी व वह दिखाए दिखाए ना पड़े तो नहीं हो तो कोई समस्या हो हो उसकी किसी सरकारी काम में उसके नीति नियमों का पूरा पालन करें। विद्यार्थियों को पढ़ाई लिखाई में आ रही बाधा और या समस्या को तो समय रहते निपटाना होगा। व्यवसाय से जुड़ी समस्या से आपको छुटकारा मिलेगा। और आज का और आज का दिन आप सभी को मंगलमय हो। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और प्रेम से बोलिए राधे राधे।
कोई भी हाल में हम अपनी स्वीटी को वापस चाहते हैं, समझे?